सिद्धू मूसेवाला और बाबा सिद्दीकी के कत्ल में मुलव्विस भारत का बदनाम ज़माना gang Lawrence Bishnoi Bollywood दबंग स्टार का उन्नीस सौ अट्ठानवे से जानी दुश्मन है।
बिश्नोई जो ओपन चैलेंज की बात हो जा रही, सुन, बाबा सिद्दीकी भाई था मेरा, सुन रहा है?
क्या मोदी ये तरीके इस्तेमाल किया है जो मुसलमानों के साथ हिंदुस्तान में कर रहा है?
लॉरेंस ने तो बहुत बड़ी गलती की है जो बाबा सिद्दीकी के ऊपर हरकत करके तूने है ना मुंबई के सोए हुए शेरों को जगा दिया।
ये जो दाढ़ी वाले लोग हैं ये कैमरा के सामने कैसे आ जाते हैं? ये तो हराम है।
बिश्नोई जो हैं इनके बारे में बात करना बड़ा जरूरी हो चुका हुआ है क्योंकि पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया पे हर टाइम अब इन्हीं की खबर चल रही है।
और यही वजह है मेरी हर एक से ये क्वेश्चन मार्क है।
कनाडा में सिख रहनुमा के कत्ल समेत दीगर संगीन जराइम में मुलव्विस होने का बराह रास्त इल्ज़ाम लगा दिया है और इस सारे मामले में बदनाम ज़माना बिश्नोई गैंग का नाम भी सामने आ रहा है।
Lawrence bishnoi देखो, उसने क्राइम करा, वो जेल में है। वो जेल में क्यों है Lawrence bishnoi? क्योंकि कोर्ट ने बोला जेल में जाएगा। उसने गलत काम करा, जेल में जाएगा। मैं सिर्फ एक चीज जानता हूं कि Lawrence bishnoi से खालिस्तानियों का गला सूख जाता है।
क्या परेशानी है किसी को? मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि पहली बार तो दुनिया में इतना हैंडसम हंक गैंगस्टर नजर आ रहा है। हमने दाऊद इब्राहिम का नाम सुना, बड़ा बदशक्ल सा था। हमने उसामा बिन लादेन का नाम सुना, हम जाकिर नायक को देख रहे हैं, बड़ा अश्लील ठरकी पेडोफाइल जैसा है। हाफिज सईद बड़ा बदशक्ल जैसा है। पहली बार तो मैंने देखा है कि कोई हैंडसम हंक, कोई गैंगस्टर हमारे सामने नजरों के आया है, तो इतनी इतनी उत्तेजित और इतनी परेशानी क्यों है?
Hello doston, स्वागत है आप सभी का AP GYAN channel पे। तो फ्रेंड्स आइए देखते हैं paksitani media की लेटेस्ट वीडियो। तो दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी अलग हटके है और वह है Lawrence bishnoi के ऊपर, जिसके बारे में इसमें न सिर्फ भारत के अंदर बल्कि paksitani media के साथ साथ दुनिया भर के मीडिया इस पर बात कर रही है Lawrence bishnoi के ऊपर, और ख़ास तौर से कनाडा की मीडिया भी। और बात करें वहीं पे paksitani media में जो Lawrence bishnoi का खासा चर्चा है उसकी वजह यह है कि अभी जो महाराष्ट्र के नेता बाबा सिद्दीकी मारा गया, जिसके बारे में रिपोर्ट है कि वो कोई साफ़ सुथरा आदमी नहीं था, बल्कि उसके हाथ बॉलीवुड के khan gang से और दाऊद गैंग से सने हुए थे, जिसके अंदर बाबा सिद्दीकी जैसे लोगों की तूती बोलती थी और उसी के हिसाब से बॉलीवुड के अंदर लोगों को इशारे पर नचाया जाता था। जिसके बारे में अब कहा जाता है Lawrence bishnoi ने बाबा सिद्दीकी को मार करके बॉलीवुड के जो khan gang है उनमें दहशत फैला दी है। और यही वजह है कि paksitani media के अंदर इन दिनों Lawrence bishnoi के ऊपर खासा चर्चा है। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है क्योंकि हम जानते हैं कि जैसे ही कोई मुस्लिम का नाम आता है तो paksitani media वाले सबसे पहले इसमें कूदते हैं, क्योंकि उन्हें तो दुनिया को सिर्फ एक ही नज़र से देखना होता है और वो है उनके अपने धर्म का नज़रिया। तो दोस्तों आइए देखते हैं paksitani media की इस लेटेस्ट वीडियो को। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सहयोग दें। Thank you.
नाजिया जी, आखिर Lawrence bishnoi है कौन है? मतलब एक ऐसा नाम हम आए दिन सुनते हैं, इन दिनों में तो बहुत ज्यादा, इवन कनाडा की गवर्नमेंट ये कहती नजर आ रही है जी इंडियन गवर्नमेंट Lawrence bishnoi के साथ काम कर रही है कि एक तीस साल का लड़का वो भी जेल में है और जेल में रहते हुए सलमान खान, मुनव्वर फारूकी और बहुत से ऐसे नाम हैं जिनसे वो माफी भी मंगवा रहा है, जिसे वो मतलब प्रॉपर वो लोग उनसे डरते नजर आ रहे हैं। जेल में रहते हुए ऐसा कैसे पॉसिबल है कि इतना डर? कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं होता कि मतलब पुलिस की कोई सपोर्ट या कुछ ऐसी सपोर्ट होती है, बाहर पॉलिटिशियंस की सपोर्ट होती है जिसकी वजह से ऐसा पॉसिबल होता है?
एक मैं अपनी विचारधारा जो है वो मैं बताना चाहती हूँ शोएब आपको कि पहली बार तो दुनिया में इतना हैंडसम हंक गैंगस्टर नजर आ रहा है।
ठीक है।
क्या परेशानी है किसी को, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। हमने दाऊद इब्राहिम का नाम सुना, बड़ा बदशक्ल सा था। हमने सा-, उसामा बिन लादेन का नाम सुना, बड़ा घटिया बदशक्ल सा था। हम जाकिर नायक को देख रहे हैं, बड़ा अश्लील ठरकी पेडोफाइल जैसा है। अ, हाफिज सईद को हमने, अ, न्यूज चैनल्स पर देखा है, बड़ा बदशक्ल जैसा है। पहली बार तो मैंने देखा है कि कोई हैंडसम हंक बॉडी बिल्डर टाइप का कोई गैंगस्टर, अ, हमारे सामने नजरों के आया है, तो इतनी, इतनी उत्तेजित और इतनी परेशानी क्यों है? देखो, अ, Lawrence bishnoi वाकई में गैंगस्टर है और सिद्धू मूसावाला के छातियों पर, छाती पर जब दर्जन से ज्यादा गोलियां बरसी और उसके बाद से ही Lawrence bishnoi का नाम दुनिया में बहुत चर्चाए आम पर आ गया।
ऐसे।
बिश्नोई कोई जाहिल नहीं है, Lawrence bishnoi पढ़ा लिखा है, लॉ की डिग्री के लिए भी उसने अप्लाई किया हुआ था, लेकिन पहला क्राइम जब वो पंजाब यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट, अ, पॉलिटिक्स में ज्वाइन किया और वो हार गया, तो जो जीता था एसओपीयू को, उसी को उसने गोली दाग दिया था। अब आती है बात बाबा सिद्दीकी। तो भाई बाबा सिद्दीकी के ऊपर मकोका का केस था। मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि वो कोई, अ, बहुत अच्छा, नेक, पा-, अ, पवित्र, कोई बहुत, अ, खूबसूरत इंसान तो था नहीं। यहां तक कि बाबा सिद्दीकी ने बॉलीवुड पर इतना ज्यादा अपना हुक्म का इक्का वो चलाता था कि कौन हीरोइन को काम मिलेगा और कौन हीरो को काम मिलेगा, ये भी बाबा सिद्दीकी के यहाँ पर ही तय होता था। अब आती है बात सलमान खान की। तो सलमान खान ने हमेशा किसको किसको, अ, स्टार बनाया है? सलमान खान ने स्टार बनाया है मुनव्वर फारूकी को, सलमान खान ने स्टार बनाया सना खान को, अभी हालिया में बनाया था अदनान शेख को। तो सलमान खान और सलमान खान के सर से अभी तक वो दाऊद इब्राहिम की दोस्ती का भूत नहीं उतरा है। सलमान खान अभी भी सोच रहा है कि ये 21वीं सदी और 2024 में भी वो वही हुक्म का इक्का चला, चलाएगा जो कभी वो दाऊद इब्राहिम के जमाने में चलाया करता था।
हजारों लाखों नए एक्टर और एक्ट्रेस की जिंदगी बर्बाद करता था। सलमान खान जिस पर उंगली रखेगा उसी को बॉलीवुड में काम मिलेगा, सलमान खान जिस पर उंगली नहीं रखेगा उसको बॉलीवुड में काम नहीं मिलेगा। अपने अहंकार और अपने सो कॉल्ड मर्दानगी को जो वो दिखाया करता था और खान का जो एक ऑरा और एक पूरा बुलंद दर्जा वो दिखाया करता था, तो मुझे ऐसा लगता है कि कर्मा इज बूमरैंग। अब मैंने देखा कि महाराष्ट्र में बहुत सारे मुसलमान हैं जो लंबी लंबी दाढ़ी रख करके ए Lawrence bishnoi, ए, और ये गले में चेन इतना कैसे पहन लेते, तो अपने आप को पॉपुलर करने के लिए Lawrence bishnoi का नाम ले लो।
जी।
Lawrence bishnoi की नजरों में ये जो चवन्नी अठन्नी लोग हैं, ये, ये समझे खटमल है, खटमल। अब आती है राहुल गांधी जी की बात। राहुल गांधी जी अपने, अपनी विदेश यात्रा में जब भी बाहर जाते हैं, भारत विरोधियों से मिलते हैं, ऐसे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के लोगों से मिलते हैं जो खुल करके भारत का विरोध करता है। अब आती है बात कि हमारे भारत की राजधानी दिल्ली में आतिशी मरलीन जो है वो अभी मुख्यमंत्री बन करके बैठी हैं। आतिशी मरलीन की अम्मी जान जो है वो अफजल गुरु के ऑर्गेनाइजेशन की मेंबर थी। अफजल गुरु की को जब फांसी की सजा सर्वोच्च न्यायपालिका ने बत-, अ, सुनाया था, तो आतिशी मरलीन जो अभी हमारे भारत की राजधानी दिल्ली की मुख्यमंत्री बनकर के बैठी हैं, वो गई थी प्रेसिडेंट से मिलने के लिए। वहां पर गुहार लगाया था उन्होंने कि अफजल गुरु को फांसी नहीं होनी चाहिए, वो उनके लिए हीरो था। और हमारे भारत में जिन मुस्लिम समुदाय ने याकूब मेमन के जनाजे की नमाज को नमाज करवाया और सैलाब की तरह मुसलमान गए, तो हम उनको भी आतंकी मान लें जो जो गए थे। अब आती है बात कि हमारे भारत में अफजल गुरु के समर्थक है, हमारे भारत में हसन नसरुल्लाह के समर्थक है, हमारे भारत में जाकिर नायक के तीन मिलियन, तीन मिलियन समर्थक है, हमारे भारत में ईरान के आतंकियों के समर्थक है, हमारे भारत में खालिस्तान के आतंकियों के समर्थक है। तो अगर, अगर भारत का कोई, कोई समुदाय, कोई एक ग्रुप Lawrence bishnoi का समर्थक हो रहा है तो खुजली क्यों हो रही है?